हेर ट्रांस्प्रांट के बाद हेल्मेट कब से पहन सकते हैं देखिए हेर ट्रांस्प्रांट के बाद जो स्कैल्प होता है और जो ट्रांस्प्रांटिड हेर होते हैं वो डेलीकेट होते हैं और अगर उस समय हम हेल्मेट पहन लें तो फ्रिक्शन से और फ्रेशर से स्कैल्प और नए transplanted hair के damage होने के chances बढ़ जाते हैं और infection के chances भी काफियत तक बढ़ जाते हैं तो usually patients को advise करते हैं कि hair transplant के बाद कम से कम 2 हफते और हो सके तो 3 हफते तक helmet नहीं पहने जिससे कि जो hair है, जो delicate hair है उनका take up हो जाए और उनका जो damage rate है वो minimize हो जाए इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप अपने hair transplant surgeon से discuss करें procedure से पहले इन सब चीजों के बारे में कि कब से क्या पहन सकते हैं कब से helmet पहन सकते हैं जो आपका result है वो अच्छा आए और natural आए इस तरह की और information के लिए आप हमें follow करते रहिए